हे गाइस यार कैसे हो आप सभी लोग। तो गाइस यार मैं हूं devil and you are watching unknown devil. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही छोटा सा चैप्टर एक कवर अप करेंगे, जो कि जो चैप्टर होगा वो हमारा चैप्टर गाइस बनेगा कौन सा, तो वो चैप्टर हमारा रहेगा कैंडल के वीक को, जो वीक निकलता है, जो शैडो निकलता है, ठीक है, उसको रीड करने का। मार्केट में जो ये जो शैडोज है ना, ये बहुत कुछ इंडिकेट करते हैं कि मार्केट कहाँ तक जा सकता है, अगला कैंडल क्या बनेगा। आप उसके वीक को देख करके, बॉडी के फॉर्मेशन को देख करके अगली कैंडल इजीली प्रेडिक्ट कर सकते हो। क्या कर सकते हो इजीली अगली कैंडल क्या कर सकते हो गाइस, प्रेडिक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। फिलहाल यहाँ पे मुझे एक अच्छा खासा फॉर्मेशन दिख रहा है, ओके। एंड साथ ही साथ मैं ट्राई करूँगा मैं ज़्यादा लंबा वीडियो ना बनाऊँ, नहीं तो बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा, तो मे बी आप कहीं बोर ना हो जाओ, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं। फिलहाल ये मार्केट सब अच्छा नहीं, because OTC market है एंड I think सब ये सब फिलहाल ओटीसी होगा क्या, नहीं, ये एक रियल पेयर है यहाँ पे, ठीक है। तो जो वीक का रीडिंग होगा मैं आपको रियल पेयर में बताऊंगा, ताकि आप कोई भी ब्रोकर यूज करते हो, बाइनोमो, क्वेटेक्स, ओलम ट्रेड, कोई भी यूज करते हो, आपको उस पर अच्छा खासा जानकारी मिलेगा, ठीक है। तो चलो देखते हैं, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। हम यहाँ पे इधर से रीड करना स्टार्ट करते हैं, कहाँ से, तो हम ट्राई करते हैं यहाँ से वीक्स को रीड करने का, और किस तरह से रीड करेंगे मैं आपको दिखा देता हूँ। वर्टिकल लाइन ले लेता हूँ एक, और इसको मैं करता हूँ हाईलाइट करने के लिए स्काई ब्लू कलर का कर देता हूँ, थोड़ा सा बोल्ड कर देता हूँ एक परसेंट, ठीक है। और मैं इसको रख देता हूँ कहाँ पे, तो उसको मैं यहाँ रखता हूँ, ठीक है। आप पीछे वाले मार्केट को आप भूल जाओ, यहाँ से मार्केट को पढ़ने का ट्राई करेंगे। ये एक रियल पेयर है जीबीपी यूएसडी का, ठीक है। मैं इनिशियल फंडिंग पे आ जाता हूँ ताकि मेरा अगर लॉस लग जाए तो फ़र्क ना पड़े, मैं ट्वेल्व हंड्रेड रख लेता हूँ ताकि अगर मेरे थोड़ा बहुत ट्रेड लॉस होते हैं तो मुझे दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। और मैं इस पर ट्रेड लेने का ट्राई नहीं, बिल्कुल ना के बराबर मैं ट्रेड लूँगा, और बाकी मैं आपको कैंडल्स के जो फॉर्मेशन हुए हैं वो समझाऊंगा, फिर आगे मैं कंटिन्यू करूँगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले मार्केट में क्या हुआ है गौर करो, यहाँ पे फॉर्मेशन यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये कौन सा कैंडल है, तो छोटा सा यहाँ पर एक डॉट निकला हुआ है जो पिन टाइप का, तो ये एक पिन बार कैंडल है जो एक रेजिस्टेंस एरिया पे फॉर्म हुआ था, ठीक है। ये एक रेजिस्टेंस एरिया है, यहाँ पर एक पिन बार कैंडल फॉर्म हुआ था। बहुत सारे लोग उसको शूटिंग स्टार बोलेंगे। शूटिंग स्टार ये तब होता है जब इसके नीचे में ये छोटा सा पिन नहीं निकला होता, ये बिल्कुल अगर नहीं रहेगा, बस पूरा बॉडी रहेगा, तब ये एक शूटिंग स्टार कैंडल है, ठीक है। लेकिन उसी जगह में क्या होता है, उसी जगह में अगर ये, ये जो कैंडल आप देख रहे हो थोड़ा सा ये पिन निकल गया, तो यहाँ पर आपका ये कौन सा कैंडल बन गया, तो एक सेकंड रुकना गाइस। ओके गाइस, फिर से कंटिन्यू करते हैं। मैं ये बता रहा था कि यहाँ जो पिन निकला है, पिन के चक्कर में ये एक पिन बार कैंडल है, इनवर्स पिन बार कैंडल, और ये एक रिवर्सल कैंडल है जो मार्केट को फॉल करता है। अब गौर करो, जब ये कैंडल फॉर्मेशन हो रहा होगा उस टाइम इस कैंडल का साइकोलॉजी समझने का ट्राई करो। मार्केट में ओवरऑल हमें क्या दिख रहा है इस कैंडल का, कि इस कैंडल का जो वीक था वो यहाँ तक गया था, कौन से प्राइस के लेवल पे, तो ये टॉप हाई है one point two four seven five three का लेवल है, और यहाँ तक ये गया था। उसके बाद इसमें सेलिंग प्रेशर एक्टिवेट हुए थे, जो मार्केट को नीचे ले गया था, ठीक है। फिर उसके बाद धीरे धीरे करके एक रेड का फॉर्मेशन हुआ, तो थोड़ा और नीचे गया, बट इसको थोड़ा सा बाइंग प्रेशर के साथ इसको एक सेलर की कैंडल बना दिया, ठीक है। और ये एक रेजिस्टेंस एरिया होने के चक्कर में एक इन, एक reversal candle, pin bar candle अगर रेजिस्टेंस एरिया पे बनता है तो वो एक रिवर्सल का साइन होता है, तो एक रेजिस्टेंस एरिया पे बना, ठीक है, जिस चक्कर से अगली कैंडल हमें सेलर को देखने के मिली, ठीक है। अब इस सेलर का फॉर्मेशन देखो, ये कैंडल फॉर्म होते ही ऊपर नहीं गया, थोड़ा सा ऊपर गया, फिर नीचे आया, एक स्ट्रॉन्ग बॉडी के साथ नीचे गया, यहाँ तक सस्टेन करा, फिर और नीचे गया, फिर इसको इस जगह से, किस जगह से, इस जगह से बाइंग प्रेशर मिला इस कैंडल को, बिकॉज रिजेक्शन कहाँ से, गौर करो, कैंडल का रिजेक्शन इस जगह से है ना, तो जब सेलर का कैंडल यहाँ तक पहुंचा था तो इस जगह जैसे ही गया तो फिर रिजेक्शन मिला, जैसे ही गया रिजेक्शन मिला, रिजेक्शन मिल करके ये ऊपर क्लोज हो गया, ठीक है। अब गौर करेंगे कि रिजेक्शन कौन देता है, बायर्स देता है कि सेलर्स देता है, पहले बताओ। जैसे सेलर की कैंडल है और ये नीचे से रिजेक्ट अगर हो रही है तो इसको कौन रिजेक्शन दे रहा है, इसको एक बायर रिजेक्शन दे रहा है, ठीक है, बायर्स का जोन या फिर बायर्स रिजेक्शन दे रहा है। तो इट मीन्स क्या हो गया, यहाँ पर जो हमारा एक लेवल है, ये वाला एक लेवल, अगर इसको आप गौर करो तो ये एक बायर्स का लेवल है और यहाँ पर गैप छूटा हुआ था, ठीक है। अब एक कहानी समझो, हम इस कैंडल को कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ये जो कैंडल अभी रेड कलर का फॉर्मेशन हुआ है इसको हम कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हैं, गौर करो। मार्केट में एक रेजिस्टेंस एरिया था, एक रिवर्सल कैंडल आया, रिवर्सल कैंडल जो था एक पिन बार कैंडल था जिसमें वीक था निकला हुआ, जिसमें सेलिंग प्रेशर के साथ वो सेलर बन गया। और ये क्या इंडिकेट करा कि भैया हम अगली कैंडल यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सेलर की बना रहे हैं जिसमें बायर्स भी एक्टिवेट हुए हैं, बट सेलर्स के मुकाबले ये इसका बॉडी देखो कितना बड़ा है और वीक देखो कितना छोटा है। इट मीन जो ये रिजेक्शन है वो बायर का है, मतलब बायर इतना स्ट्रॉन्ग है और ये जो पूरा सेलर का जो बॉडी है वो टू मच स्ट्रॉन्ग है, वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। जो ये इंडिकेट करता है मार्केट में कि सेलर्स बहुत ही पावरफुल है अकॉर्डिंग टू बायर्स, और बायर्स में क्या छोटा सा गैप छूटा हुआ है, बायर्स के लिए इतना छोटा जगह है, ठीक है। और ये ओवरऑल एक सेलर का स्ट्रॉन्ग कैंडल है, ठीक है। तो एक रिवर्सल कैंडल आया, एक स्ट्रॉन्ग सेलर आया, जो क्या इंडिकेट कर दिया कि भैया हम अभी फिलहाल क्या है, स्ट्रॉन्ग है, हम जो सेलर्स हैं वो स्ट्रॉन्ग है। तो अगली कैंडल यहाँ पे क्या हुई, फॉर्मेशन हुई, और फॉर्मेशन होकर के वो एक स्ट्रॉन्ग सेलर की कैंडल बनी। इस कैंडल ने सेलर का बनना तो निश्चित था और तय था, लेकिन इसने एक और चीज कंफर्म कर दिया कि अगली कैंडल भी सेलर की बनेगी। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ बिकॉज जो यहाँ पे बायर का रिजेक्शन था, गौर करो, यहाँ पर अगली कैंडल भी सेलर बनेगी। इस कैंडल ने इस कैंडल ने क्या इंडिकेट कर दिया कि ये कैंडल भी सेलर की बनेगी। कैसे? बिकॉज ये जो बायर्स का पॉइंट है इस पर हम लेवल डाले, जहां से एक बायर का रिजेक्शन हुआ था उसको एक स्ट्रॉन्ग सेलर की कैंडल ने क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया, ठीक है। अगर ये इसी जहां पे बायर का रिजेक्शन आया था वहीं पर अगर ये क्लोज होता तो अगली कैंडल एक हम बायर का बुक कर सकते थे, बिकॉज यहाँ पर बायर का रिजेक्शन था और बायर का लेवल यहाँ से बायर एक्टिवेट हुआ था। किस पॉइंट से? इस पॉइंट से बायर एक्टिवेट हुआ था और इस पॉइंट को सेलर ने इजीली ब्रेक कर दिया। अगर ये ब्रेक नहीं कर पाता, यहीं पे क्लोज देता, क्या करता? अगर ये सेलर की कैंडल है, इसको सेलर ही ब्रेक नहीं कर पाता अपने जोन को, यहीं पर आकर के ये क्लोज दे देता इस जोन पे, और इस पॉइंट का ब्रेकआउट अगर नहीं कर पाता। मैं आपको फिर से समझाता हूँ, देखो मैं ट्राई कर रहा हूँ कि आपको इतना डीप समझा सकूँ और बहुत ही ईजी तरीके से समझा सकूँ ताकि आप समझ जाओ कैसे इस कैंडल ने इस कैंडल का प्रेडिक्शन कर दिया कि अगली कैंडल सेलर बनेगी। कैसे करा? तो मार्केट में एक सेलर का इम्पल्स था, सेलिंग मूवमेंट, जिसमें बायर का रिजेक्शन इस पॉइंट से आया था और इस पॉइंट पर अगर हम रिजेक्शन जो आया वो बायर्स रिजेक्शन की है सेलर की कैंडल को, और यहाँ पर हम लेवल डाल लेते हैं तो एक स्ट्रॉन्ग सेलर ने इस लेवल का ब्रेकआउट कर दिया, ठीक है। ब्रेकआउट में अगर इसने क्या ब्रेकआउट करा, इसने अपने ही लेवल का ब्रेकआउट कराया, मतलब जहां पे बायर्स थे इस पॉइंट पे, इस प्राइस पे बैठे हुए, उस प्राइस को सेलर्स ने तोड़ दिया। तो जो इंडिकेट कर दिया कि हम अगर देखो जो तोड़ेगा, जो पावरफुल होगा वो कंटिन्यू करेगा। तो सेलर्स ने बायर्स के पॉइंट जहां से बायर्स का रिजेक्शन आ रहा था उस लेवल को इजीली ब्रेक कर दिया। क्या कर दिया? इजीली ब्रेक कर दिया। तो अगली कैंडल क्या कंफर्म हो गई कि अगली कैंडल हमारी सेलर की बनेगी, बिकॉज उसने क्या कर दिया था, ब्रेक कर दिया था। उसी जगह पे और कोई दूसरा सिनेरियो होता, कैसा सिनेरियो होता, कुछ इस तरीके का सिनेरियो होता कि ये जो लेवल है जहां से बाइंग का प्रेशर एक्टिवेट हुआ है यहाँ से, और ये सेलर की कैंडल यहाँ पहुंचती, टच करती रिजेक्शन लेती, फिर टच करती रिजेक्शन लेती, और इसी जोन पर ये एग्जैक्ट क्लोज हो जाती, तो अगली कैंडल हम बायर के लिए प्लान कर सकते थे, ठीक है। अब जैसे ये कैंडल यहाँ पे बायर का बना, ये पहले से फिक्स था कि बायर का बनेगा। कैसे बनेगा देखो बताता हूँ। आप यहाँ पे समझ गए ना कि ये सेलर की कैंडल क्यों बनी है, बिकॉज इसने एक बायर का जो लेवल था उसको सेलर ने ब्रेकआउट करा। तो सेलर्स का पावर, सेलर का डोमिनेशन क्या है मार्केट में स्ट्रांग है, ऊपर रिवर्सल कैंडल भी है और सेलर का डोमिनेशन स्ट्रांग है, और बायर्स का जो लेवल था उसको इजीली सेलर्स ने स्ट्रांगली ब्रेकआउट करा है। तो अगली कैंडल क्या करेगी गाइस, कंटिन्यू करेगी। तो अगली कैंडल यहाँ सेलर की बन गई, ठीक है। अब यहाँ पे गौर करो, क्या गौर करो कि ये जो सेलर की जो कैंडल है, कौन सी कैंडल, ये वाली, इस कैंडल का रिजेक्शन समझो कि इसमें थोड़ा भी बायर नहीं था, इस कैंडल में थोड़ा भी यहाँ पे ऊपर साइड से कोई बायर नहीं, ऊपर है कोई रिजेक्शन नहीं है, तो सेलर बायर कोई सीन ही नहीं। ये कैंडल सीधा फॉर्मेशन होना स्टार्ट हुआ और नीचे गया और ये यहाँ तक गया, फिर जाकर के इसको बाइंग का प्रेशर एक्टिवेट हुआ। क्या हुआ, इसको बाइंग का प्रेशर एक्टिवेट हुआ और ये कैंडल को यहाँ तक जाकर के क्लोज दे दिया। अब जो ये लेवल है जहां से यहाँ तक का जो दूरी है, इसमें कौन है, बायर्स है, और एक्चुअल बायर कहाँ पे है, इस पॉइंट पर है। कहाँ पर, इस पॉइंट पर एक्चुअल बायर बैठे हुए हैं, इस पॉइंट पे।
इस पॉइंट पे हमारा एक्चुअल बायर है। तो जैसे इस पॉइंट पर एक्चुअल बायर थे, लेवल था यहाँ पे, सेलर्स ने ब्रेकआउट करा तो सेलर्स कंटिन्यू करे। मैंने क्या कहा, अगर ये इसको ब्रेकआउट नहीं कर पाता, टच करता रिजेक्शन लेता, टच करता रिजेक्शन लेता और ये इसी के ऊपर अगर क्लोज होता तो अगली कैंडल हम बायर का प्लान कर सकते हैं, ठीक है। सेम चीज क्या हुआ है, नीचे में हुआ है। क्या हुआ है, गौर करो सेम चीज कि यहाँ पे सेलर का कैंडल था, यहाँ तक गया है, एक्चुअल बायर किस पॉइंट पे, यहाँ पर है। तो यहाँ पर हम लेवल डाल देते हैं और गौर करो एक सेलर आया है, टच करा है कहाँ पे, कहाँ पे टच करा है, तो उसने आ, क्या बोलते उसने टच नीचे नहीं करा। ये सेलर बनने का मतलब ये कैंडल यहाँ तक था आया हुआ, एक्चुअल बायर कहाँ पर है, यहाँ पर है। अगर ये सेलर की कैंडल इस लेवल का ऐसे ब्रेकआउट कर देती इस बायर के पॉइंट का, तो अगली कैंडल हम सेलर का प्लान कर सकते थे। लेकिन अगली कैंडल ने क्या करा, इसका ब्रेकआउट ही नहीं करा, इस पॉइंट का इस कैंडल ने ब्रेकआउट ही नहीं करा। यहाँ जो एक्चुअल बायर थे उसका इस सेलर ने ब्रेकआउट ही नहीं करा और इसी जोन के अंदर में यहाँ पर एक सेलर की कैंडल बन गई जो इस लेवल का ब्रेकआउट नहीं कर पाई। एटलीस्ट वीक जो होता वो वीक भी इसके अंदर अगर घुस जाता तो हम वेट करते अगली कैंडल का, लेकिन ये वीक से टच तक नहीं कर पाया और रिजेक्शन लेकर के इसी जोन के अंदर क्लोज हो गया। तो जो सेलर था, जो सेलर की कैंडल थी, वो अपने ही सेलर के जोन का ब्रेकआउट नहीं कर पाई। एक्चुअल बायर इस पॉइंट पर है, ठीक है, और यहाँ जो गैप है तो सेलर अपने ही सेलर के कैंडल के वीक के लेवल का ब्रेकआउट नहीं कर पाई। इट मीन्स क्या है कि सेलर्स अब ऑलरेडी वीक हो चुकी है और अपने ही लेवल का ब्रेकआउट नहीं कर पा रही है। और अगली कैंडल यहाँ पे हमें क्या दिखा है कि इस कैंडल को इस लेवल का, मतलब इस कैंडल का टारगेट क्या था, इस कैंडल को अगर कंटिन्यू करना होता, अगर मार्केट को कंटिन्यू करना होता गाइस, तो इस कैंडल का टारगेट क्या होता, अगर मार्केट को कंटिन्यू करना होता तो इस कैंडल का टारगेट होता कि इसको ब्रेकआउट करे, करे ना, लेकिन इसने इसका ब्रेकआउट नहीं करा। क्या कर दिया, इसी जोन के अंदर क्लोज हो गया, जो ये इंडिकेट करता कि सेलर सब पूरी तरह से वीक हो चुके हैं और फेल हो चुके हैं। तो अगली कैंडल यहाँ से देखो बायर्स के लिए अगली कैंडल आ चुकी है। अब यहाँ पे गाइस हम अगली कैंडल, इस कैंडल के बाद क्या करेंगे, कोई ट्रेड अभी नहीं लेंगे। कोई आ, क्यों नहीं लेंगे, बिकॉज यहाँ पर अगर एक अगर यहाँ पे अपना हम कर्सर रखते हैं, गौर करो, अगर मैं यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेता हूँ, ठीक है, एंड हॉरिजॉन्टल लाइन लेने के जस्ट बाद, ठीक है, इसको मैं अगर इस बायर के वीक पे रख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, तो गौर करो कि यहाँ पर सेलर का एक छोटा सा गैप है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक गैप है। गैप के अंदर ये ग्रीन कलर की कैंडल क्लोज हो गई है, जो एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा और अगला सेलर क्या करेगा, सेलर की एंट्री यहाँ पर होगी। तो गौर करो, पहले यहाँ पे सेलर की एंट्री यहाँ पर हो रही थी, मार्केट नीचे गया था, बट जो यहाँ पे बायर का जो एक जोन है, जहां से बायर्स एक्टिवेट हुए थे इस कैंडल में, उसी जगह पर क्या हुआ, ये कैंडल आई और टच करा और इसको बाइंग प्रेशर मिला, ठीक है। बाइंग प्रेशर के साथ साथ बस एक डोजी वोजी नहीं बना, इसने ये रेजिस्टेंस एरिया का प्रॉपरली 99% का ब्रेकआउट कर दिया, ठीक है। और जो ये इंडिकेट करा कि हम नीचे के सपोर्ट एरिया से टच करके, एक ग्रीन कैंडल क्या इंडिकेट कर रही है कि यहाँ से मार्केट अगर रिवर्स कर रहा है तो यहाँ पे एक सपोर्ट एरिया है, सिंपल, ठीक है। यहाँ पर क्या है, सपोर्ट एरिया है। तो ये ग्रीन कैंडल क्या इंडिकेट कर रही है कि भैया हम पहले नीचे आए थे और सपोर्ट एरिया को टच करके इस लेवल का ब्रेकआउट करके एक स्ट्रॉन्ग बायर की कैंडल बने हैं। और इस तरह एक कैंडल एक कंटिन्यूएशन की साइन होती है। और एक पिन बार कैंडल में बहुत सारे बंदे इसको हैमर बोलेंगे, लेकिन ये एक ऊपर साइड से छोटा सा रिजेक्शन है जिस चक्कर में ये एक पिन बार कैंडल बन जाता है, ठीक है। और पिन बार कैंडल के चक्कर में क्या हुआ, अगली कैंडल ये स्ट्रांगली ब्रेकआउट हुआ, सपोर्ट एरिया से बायर फॉर्म आउट हुआ था, तो अगली कैंडल ने बायर का फॉर्मेशन कर दिया, ठीक है। अब गौर करो, ये जो मैं लेवल रखा हूँ इसको देख करके मैंने रखा था, और यहाँ देखो यहाँ पे भी सब मार्केट सब काम किया है, ठीक है। तो नॉलेज है तो आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। और साथ ही साथ मैं आपको और आगे दिखाता हूँ, इस कैंडल के फॉर्मेशन के बाद जब ये कैंडल का फॉर्मेशन हुआ गाइस, तो गौर करो कैंडल का 50% का लेवल एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की तरह काम करता है, ठीक है। तो इस कैंडल ने क्या करा, ये जो कैंडल आप देख रहे हो ग्रीन कलर की जो कैंडल है, इसने 50% ऑफ लेवल का ब्रेकआउट कर दिया, ठीक है। ब्रेकआउट के बाद हमें एक कंटिन्यूएशन के लिए जाना होता है, बिकॉज 50% का लेवल ब्रेक हुआ है और जिस कैंडल से ब्रेक हुआ है वो एक कंटिन्यूएशन टाइप की कैंडल है। तो गाइस देखो कंटिन्यूएशन कैंडल कौन होती है, रिवर्सल कैंडल कौन होती है, प्रॉपर एक तरीके से हम कैसे ट्रेडिंग कर सकते हैं, प्रोफेशनल ट्रेडिंग प्रोफेशनल तरीके से हम कैसे ट्रेडिंग सीख सकते हैं, कर सकते हैं। तो अगर आपको प्रोफेशनली ट्रेडिंग सीखना है और ट्रेडिंग का ए टू जेड अच्छे से समझना प्रॉपर गाइडेंस के साथ, तो आप मेरा कोर्स परचेज करके सीख सकते हो। कोर्स की डिटेल आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। देखो मैं वीडियो में ट्राई कर रहा हूँ बहुत ही प्रीमियम नॉलेज देने का, ठीक है, बट जब तक आपको एक प्रॉपर गाइडेंस, देखो मैं सब बंदे को एक ही साथ गाइड तो नहीं कर सकता ना, बट एटलीस्ट जब तक आपको एक प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिलेगा, प्रॉपर तरीके से आगे नहीं बढ़ोगे तो सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे। क्यों? बिकॉज अगर वीडियोज ही बस देखने से, विदाउट गाइडेंस अगर वीडियोज ही देखने से अगर लोग सक्सेसफुल हो जाते तो बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं जो ट्रेडिंग फील्ड में अपने कोर्स के वीडियोज पब्लिकली अपलोड करके रखे हुए हैं, फिर भी बंदे सक्सेसफुल क्यों नहीं हो पाते? बिकॉज जो नॉलेज है ना, नॉलेज 10 से 20% भी काफ़ी है। अल्टीमेटली आपको सपोर्ट चाहिए, अल्टीमेटली आपको कोई ऐसा पर्सन चाहिए जो आपकी गलतियों को बता सके कि आपने यहाँ पे ट्रेड करा था इसलिए आपका लॉस हुआ है, ठीक है। तो जो मैं कोर्स सेल करता हूँ तो इसका मोटिव ये नहीं रहता कि मैं आपका कोर्स बेच रहा हूँ, इसका मतलब ये है कि मैं आपको अपना टाइम बेच रहा हूँ। बिकॉज जिस टाइम में मैं आपको गाइड करूंगा, आपको समझाऊंगा, आपकी गलतियां दिखाऊंगा, आपको प्रॉपर गाइड करूंगा, उस टाइम बैठ करके तो मैं ट्रेड करके भी पैसे कमा सकता हूँ ना। तो वो जो टाइम मैं आपको दे रहा हूँ वो मेरे नॉलेज का पैसा नहीं है, वो मेरे टाइम का पैसा है। तो जिनको भी परचेज करना होगा आ जाना टेलीग्राम पे, वहाँ पे मैं आपको प्रॉपर गाइड कर दूंगा। अगर आप कोर्स परचेज करते हो तो, अगर आप अफोर्ड भी नहीं कर पाओगे तो एटलीस्ट मैं आपको रास्ता दिखा दूंगा कि कैसे आप ट्रेडिंग सीख सकते हो, ठीक है।
तो देखो एक चीज इस कैंडल ने जो इस लेवल का 50% ऑफ लेवल का ब्रेकआउट करा था, तो ये कंटिन्यूएशन टाइप की कैंडल है, ठीक है। तो इस कैंडल की साइकोलॉजी अब समझो, ये पहले नीचे गया था और जस्ट इसके 50% ऑफ लेवल जहाँ पे मैंने अभी एक, अ, ये वाला लाइन ड्रॉ किया था, उसी से इसने रिजेक्शन लिया है और उसके बाद ये बायर की कैंडल बनी है, जो ये इंडिकेट करती है कि मार्केट कंटिन्यू करेगा। लेकिन क्या हुआ है, मार्केट यहाँ पे रिवर्स कर गया है। यहाँ पे मार्केट क्या हुआ है, इस पॉइंट से रिवर्स कर गया। क्यों रिवर्स करा है और कहाँ से रिजेक्शन आई है, तो अगर इसको हम कॉपी करें और इसके ऊपर थोड़ा सा डाल दें यहाँ पे, ठीक है, और आप गौर करो कि मार्केट में कैंडल जो अगली कैंडल बनी है वो एक रिवर्सल कैंडल बन गई। हम इस पर अगर बायर का ट्रेड लेते तो लॉस हो जाता, वैसे हमारा एक्सपेक्टेशन रहता बायर का, लेकिन क्या होता, ये लॉस हो जाता। क्यों लॉस हो जाता, मतलब लॉस अगर हम हम तो यहाँ पे बायर की ट्रेड लेते, अगर हम जब यहाँ पे रहते तो हम देखते कि चलो भैया ये कंटिन्यूशन का साइन है, मार्केट ने एक 50% ऑफ लेवल से रिजेक्शन भी लिया तो अगली कैंडल बाई करो, हम करते लॉस हो जाता, लेकिन हम फिर मार्टेंगल में सेल करके रिकवर कर लेते। कैसे करते हैं, कैंडल की साइकोलॉजी समझते हैं। साइकोलॉजी क्या है, 50% ऑफ लेवल है, मार्केट यहाँ से ओपन हुआ, ऊपर गया, 50% ऑफ लेवल से रिजेक्शन लिया और तगड़ा रिजेक्शन आया, और इतना रिजेक्शन आया कि अगली कैंडल सेलर में कन्वर्ट कर दिया। अगली कैंडल क्या कर दिया, सेलर में कन्वर्ट कर दिया। तो इसमें इतना तगड़ा सेलिंग प्रेशर था कि इसको सेलर बना दिया, और ये एक रेजिस्टेंस का बायर सेलर्स का जोन था। अब कुछ 50% ऑफ लेवल है तो यहाँ सेलर्स की एंट्री होगी, ठीक है। अगर इसका ब्रेकआउट नहीं होता है तो ब्रेकआउट नहीं हुआ, यहाँ तक एक सब रेजिस्टेंस एरिया से सेलर्स की एंट्री हुई है, जो कि एक पिन बार कैंडल है। तो पिन बार कैंडल सेलर्स को क्या करता है, दर्शाता है, दिखाता है। तो एक इनवर्स कैंडल बन गया, लाइक एक रिवर्सल कैंडल बन गया, सॉरी। तो पिन बार कैंडल एक रिवर्सल कैंडल बन गया जिसने अगली कैंडल को कंटिन्यू करा, और यहाँ पे हमें अगली कैंडल सेलर का देखने को मिल गया, जो कि एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग कैंडल है, जो कि एक कंटिन्यूएशन को शो करता है, ठीक है। और साथ ही साथ आप देख सकते हो क्या सिनेरियो ना कि अगली कैंडल भी हम यहाँ पे सेल करते बिकॉज एक स्ट्रॉन्ग कैंडल था। अब यहाँ पे सेल करते तो इस कैंडल ने क्या कर दिया, तो सेलिंग को दिखाया भी और इसके बायर्स के एग्जॉशन को लाइक पॉइंट को ब्रेक भी करा है। लेकिन इस कैंडल की साइकोलॉजी क्या बताती है कि इसने एक न्यू हाई लगा दिया है। इस कैंडल के ओपनिंग प्राइस के ओपनिंग प्राइस तक ये इसका लेवल पहुंच गया है, जो ये इंडिकेट करता है कि मार्केट में ऊपर जाने का चाह था, बट इसको रिजेक्शन मिल गया, जिस कारण से सेलर बन गया। तो अगले कुछ देर में, हो सकता है तुरंत नहीं, लेकिन कुछ देर में रिवर्सल हमें देखने को मिल जाए, बट यहाँ पे तुरंत ही हमें रिवर्सल देखने को मिल गया है। क्या हुआ है तुरंत ही, जैसे ये कैंडल गौर करो, मैंने क्या कहा था, इस कैंडल की साइकोलॉजी समझो। सेलर का वीक यहाँ तक आया है, यहाँ पे लेवल हमने डाल दिया। अब ये सेलर का कैंडल अपने ही सेलर्स के वीक को ब्रेकआउट नहीं कर पाया, तो ब्रेकआउट नहीं कर पाया तो अगली कैंडल क्या हो सकती है, रिवर्सल के चांसेस बन सकते हैं। और देखो यहाँ पे कैंडल रिवर्स कर गया, ठीक है। तो गाइस चलो आज की वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, ठीक है। मार्केट यहाँ पे खराब हो गया, ट्रेडिंग लाइक यहाँ पे मार्केट है नहीं। चलो ठीक है, जब यहाँ पे कलर पैटर्न को यूज करके एक बाइंग की ट्रेड लगा रहे हैं, ठीक है, और लॉस लग जाएगा तो मार्टेंगल लगाएंगे, ठीक है। मैंने मेरे अपने कोर्स में गाइस एक कलर पैटर्न का स्ट्रैटेजी मैंने बता रखा है, उसी को देख करके गाइस यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, ट्रेड मैंने प्लेस आउट करा है। यहाँ पे कलर पैटर्न बना हुआ है कि अगर गौर करो क्या होता है, कलर पैटर्न क्या कहता है कि अगर एक कैंडल रेड बनी है, ठीक है, और दो कैंडल ग्रीन बना है, तो अगली कैंडल अगर सेलर आ जाती है तो हम श्योर शॉट अगली कैंडल बाई कर सकते हैं, और लॉस अगर होगा तो हम वन एम टी जी से फिर बाई करेंगे। तो ये कलर पैटर्न है, और मैंने क्यों ट्रेड लिया है, because colour pattern ranging market में बहुत अच्छा काम करता है, तो उसी को देख करके मैंने ट्रेड लिया था और ये ट्रेड हमारा विन होने वाला है, ठीक है। तो चलो गाइस, अगर लॉस लग जाएगा तो मार्टेंगल से रिकवर कर लेंगे, और विन हो जाएगा तो वीडियो को क्लोज कर देंगे, थोड़ा बहुत हज़ार तक का भी बेनिफिट हो जाएगा तो हमारे लिए इनफ है, ठीक है। तो चलो गाइस देख सकते हो ये विन हो रहा है। बाकी गाइस जिनको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना। और गाइस जिनको भी कोर्स परचेज करना होगा, प्रॉपर गाइडेंस लेना होगा, तो आप आकर के टेलीग्राम पे मुझसे मेरा कोर्स परचेज कर सकते हो। टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के सबसे ऊपर मिल जाएगी, ठीक है। और चलो गाइस मैं मिलता हूँ आपसे एक और एक्साइटिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए guys bye bye and love you all, okay.